Hi friends, welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, अगर आप HTET PGT Commerce 2023 examination की तैयारी कर रहे हैं तो आई होप आपने Syllabus तो जरूर देखा होगा इस एग्जामिनेशन का। और ये वाला जो Syllabus है इसे नया Syllabus कह रहे हैं। सभी लोग कह रहे हैं कि इस बार तो New Syllabus आ गया, रिवाइज Syllabus आ गया, चेंज Syllabus आ गया। तो असल में क्या चेंज है आपके Syllabus में, Commerce के Syllabus में क्या चेंज है? अगर आपने पिछली बार भी एग्जाम दिया तो और इस बार भी देने वाले हैं, तो क्या चीजें हैं जो आपको प्रिपरेशन में इंक्लूड कर लेनी चाहिए ताकि आपके जो क्लियर करने के चांसेस है, क्वालिफाई करने के चांसेस है HTET को, वो यहाँ पे बढ़ जाए। तो ये बातें प्यारे दोस्तों आज आपके साथ डिस्कस की जाएँगी। तो आइए फटाफट से अपनी चर्चा को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि नए Syllabus में ऐसी क्या चीज है जो कि बदल दी गई है। आइए देखते हैं। एंड स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूँ कि Everstudy Classes का जो HTET PGT Commerce 2023 का क्रैश कोर्स है और जो क्वेश्चन बैंक है वो हमने ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है। हमारी वेबसाइट और ऐप से आप इसे enrol कर सकते हैं। तो काफी कम समय है, आई थिंक आपको कोर्सेज में इन्वेस्ट करके उनके थ्रू आपको पढ़ाई करनी चाहिए ताकि आपका टाइम सेव हो जाए, आपको इधर-उधर कंटेंट ढूँढने के लिए, एनसीईआरटी पढ़ने के लिए भटकना ना पड़े। तो आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड कि आप इन कोर्सेज को फॉलो यहाँ पे कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पे आपको झलक दिख रही है पुराने Syllabus और New Syllabus की। अभी आपको लग रहा होगा कि अरे नया Syllabus तो सर बड़ा लग रहा है, पुराने Syllabus में तो आपने चार ही चीजें लिखी हुई हैं। तो पुराने Syllabus के अंदर जो मेन बोलबाला रहता था वो अकाउंटेंसी और बिजनेस स्टडीज का रहता था, और नए Syllabus में भी बोलबाला इन्हीं का है, अकाउंटेंसी और बिजनेस स्टडीज का ही है। बट इसके अलावा पुराने Syllabus में भूले भटके इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स के भी कुछ सवाल देखने को मिलते थे। हर बार नहीं आते थे, बट कुछ स्टेट के पेपर में आपको इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स के भी कुछ सवाल देखने को मिल जाते थे। बट अभी इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स की तो छुट्टी कर दी है, नए Syllabus में इनका तो नामो निशान बिठा दिए, इनको आपको नहीं पढ़ना है। अगर आप इकोनॉमिक्स स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहे हो तो you are wasting your time, आप टाइम वेस्ट कर रहे हो जो कि ऑलरेडी बहुत ही कम है। आने वाले एग्जाम में बहुत ही कम समय है, और अग-, अगर आप अभी इकोनॉमिक्स और स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहे हो तो you are purely wasting your time. तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको क्या चीजें करनी है आइए मैं आपको वो भी बताता हूँ। तो नए Syllabus के अंदर अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज के साथ साथ जो चीजें नई देखने को मिल रही हैं उसमें एक है Commerce पेडागॉजी। तो Commerce पेडागॉजी का पार्ट आपको देखने को मिलता है। तो इसमें आपको Commerce को किस तरीके से पढ़ाना चाहिए, Commerce के टीचर का कैसा बिहेवियर होना चाहिए, उस सबको लेकर कुछ सवाल पूछे जा सकते हैं। तो ऐसा टॉपिक भी अभी Syllabus में इंक्लूड कर दिया है। काफी हद तक ये टॉपिक आपका टीचिंग एप्टीट्यूड से या टीचिंग पेडागॉजी से जुड़ा हुआ है, और जो आप वहाँ पे पढ़ रहे हैं वो यहाँ पे आपकी डेफिनेटली मदद करेगा। इसके अलावा यहाँ पे स्टेटिस्टिक्स तो नहीं है, बट डाटा प्रेजेंटेशन के नाम से टॉपिक को इंक्लूड किया है, जिसमें आपके ग्राफ्स, चार्ट्स, डायग्राम्स के ऊपर सवाल आ सकते हैं। तो हिस्टोग्राम क्या होता है, हिस्टोरीग्राम क्या होता है और जाइव क्या होता है, ये सारी चीजें आपके एग्जाम में आ सकती हैं। तो इस सबको भी जरूर करके जाना।
इसके अलावा कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग जो है उसका भी काफी अच्छा खासा पोर्शन डाला हुआ है इस नए syllabus के अंदर। काफी सारे टॉपिक्स आपके कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग से जुड़े हुए हैं, तो ये भी आपको करना है। एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो भी इस syllabus में इंक्लूड किया हुआ है, एमएसएमई सेक्टर को, एंटरप्रेन्योरशिप को इंक्लूड किया हुआ है। और बिजनेस फाइनेंस के भी आपको कुछ टॉपिक्स इस syllabus में देखने को मिलते हैं। तो आइए एक बार अब जो नए टॉपिक्स है ना उनको थोड़ा सा विस्तार में, थोड़ा सा डिटेल में आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं, ताकि आपको समझ में आ जाए कि क्या है नए टॉपिक्स और कैसे उनको आपको कवर अप करना है। तो प्यारे दोस्तों, जो पूरा syllabus है उसे ऑलरेडी आपके साथ एक बार डिस्कस कर चुके हैं, तो अभी जो नए टॉपिक्स है उन्हीं को मैं यहाँ पे इंक्लूड कर रहा हूँ इस पीपीटी के अंदर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे जरूरी जो है इस बार जो इंग्रेडिएंट डाला है that is computerised accounting system. तो कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग सिस्टम क्या है, कैसे आप उसे इंप्लीमेंट करते हैं, कैसे उसका इस्तेमाल करते हैं, इसके फीचर्स क्या है, आपके पास अलग-अलग तरीके के सॉफ्टवेयर पैकेजेस होते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट जो आप बनाते हैं उसकी अकाउंटिंग एप्लीकेशन क्या है, जैसे अकाउंटिंग के अंदर आप लोन रीपेमेंट शेड्यूल वगैरह रेशियो एनालिसिस करते हैं, तो आप कैसे इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट का इस्तेमाल उसमें कर सकते हैं। इसके अलावा कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग सिस्टम अगर आपको इंस्टॉल करना है तो कैसे आप इंस्टॉल करेंगे, कैसे अकाउंट्स वगैरह को क्रिएट करेंगे, डाटा एंट्री कैसे होगा, कंप्यूटराइज्ड सिस्टम में बैलेंस शीट पी एंड एल कैसे बनेगा, इसमें सिक्योरिटी वगैरह कैसी होनी चाहिए, तो ये सब चीजें इसके अंदर डाल दी गई हैं जो कि थोड़ा सा नहीं है, थोड़ी सी नहीं है, और इन पे आपको स्पेशल एम्फेसिस देना पड़ेगा क्योंकि इनसे सवाल आएगा और सवाल मुश्किल नहीं होगा। जब भी कोई नया टॉपिक किसी syllabus में इंक्लूड होता है तो शुरू में उसमें सवाल सीधा आता है और जिसने वो टॉपिक छोड़ा होता है वो उस सिंपल सीधे सवाल को भी नहीं कर पाता। तो इसे छोड़ के नहीं जाना, इसे आपको डेफिनेटली कवर अप करके जाना है। और इसके अलावा प्यारे दोस्तों यहाँ पे आपका जो बिजनेस फाइनेंस का पोर्शन है उसको भी यहाँ पे स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है। इसके अंदर financial management, financial decision, financial planning, capital structure, fixed और वर्किंग कैपिटल वाला पार्ट इंक्लूड किया हुआ है। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का जो बेसिक पार्ट है वो भी आ रहा है और कैपिटल स्ट्रक्चर और वर्किंग कैपिटल वाला पार्ट यहाँ पे आपका आ रहा है। तो कैपिटल स्ट्रक्चर क्या होता है, कैसे आपका कैपिटल स्ट्रक्चर बनता है, उसकी जो थ्योरीज है आपकी उनको भी करके जाओ। और वर्किंग कैपिटल आपका क्या होता है, वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट क्या होता है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट, रिसीवेबल मैनेजमेंट, थोड़ा सा इनको भी देखकर जाओ। इसके अलावा डाटा रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो ये भी एक नया टॉपिक है। इसके अंदर ग्राफ्स, चार्ट्स और डायग्राम्स की बात की हुई है। तो जैसा आपको पहले बता रहा था, तो अलग-अलग तरीके के जो ग्राफ्स, चार्ट्स, डायग्राम्स होते हैं उनको जरूर देख के जाओ। हिस्टोग्राम, हिस्टोरीग्राम, आपका जो ओजाइव है, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन है, क्लास इंटरवल, क्लास मार्क्स, इसको लेकर सवाल आ सकते हैं, तो इनको जरूर करके जाना। एमएसएमई और बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप वाला जो पोर्शन है उसे भी इंक्लूड किया हुआ है। तो स्मॉल स्केल एंटरप्राइजेस क्या होते हैं एज पर एमएसएमई एक्ट, तो अभी जो डेफिनेशन है अभी कुछ समय पहले रिवाइज हुआ था, तो नया वाला डेफिनेशन पे पक्का सवाल आ सकता है, उसे जरूर देखकर जाना।
एंटरप्रेन्योरशिप जो है उसके बेसिक फंडा आपको क्लियर होने चाहिए कि एंटरप्रेन्योरशिप क्या है, कितने टाइप्स के एंटरप्रेन्योर हो सकते हैं, एंटरप्रेन्योर के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ये सब बातें। और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में भी आपको पढ़ना है। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अंदर बेसिकली आपके जो copyright, patent, trademark, industrial design, ये सब आते हैं, तो इनको भी आपको देखना है। और सब्जेक्ट रिलेटेड पेडागॉजी यानी कि कॉमर्स पेडागॉजी वाला पार्ट भी इंक्लूड किया है। तो इसके लिए कोई बहुत ज्यादा स्पेसिफिक पढ़ाई तो करने की जरूरत नहीं है, बट आपका जो टीचिंग पेडागॉजी वाला पार्ट है उसी को आपको थोड़ा सा कॉमर्स से भी लिंक करना होगा। सो, प्यारे दोस्तों, ये थी एक छोटी सी चर्चा। यहाँ पे हमने जो नए सिलेबस के नए टॉपिक्स हैं उन पे थोड़ा सा प्रकाश डाला, उनको थोड़ा सा समझने की, देखने की कोशिश करी। और फिर से मैं आपसे यही कहूंगा कि इन टॉपिक्स को बिल्कुल इग्नोर मत करना, इन टॉपिक्स को करके जाना। ज्यादा मुश्किल सवाल इनसे आने के चांसेस नहीं है, सीधे सवाल आएंगे। अगर आपके सही हो गए तो आपके HTET क्वालिफाई करने के चांसेस यहाँ पे डेफिनेटली बढ़ जाएंगे। तो आज के लिए सेशन में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, take care, all the best.